Secret Service है अमरीकी, उसकी डायरेक्टर शीतल साहिबा ने एक इंटरव्यू दिया है, जो शूटर था थॉमस क्रुक्स, वो जिसने जाके पोजीशन ली, अपेरेंटली उस बिल्डिंग के अंदर Secret Service के मुताबिक एजेंट्स मौजूद थे। अच्छा, एक और इंकशाफ ये हुआ है कि जी रीजन के उस बिल्डिंग की छत के ऊपर Secret Service एजेंट्स या सिक्योरिटी एहलकार मौजूद नहीं थे, वो इसलिए था क्योंकि वो छत जो थी वो थोड़ी स्लोपिंग पोजीशंस के ऊपर, जो लोकेशन थी दरख्त के पीछे थी, तो जो sniper थे, काउंटर sniper, और अब ये भी बात शीतल साहिब ने साहिबा ने की है कि चार sniper टीम्स मौजूद थी वहां पे। जेडी वांस अपनी अपना नॉमिनेशन एक्सेप्ट करते हुए रिपब्लिकन वाइस प्रेसिडेंशियल के, <laughs> उनकी ट्वीट आई biden साहब की पिछले चौबीस घंटे के अंदर, जिसके अंदर सिर्फ लिखा हुआ है I am sick. Donald Trump पर हमले को लेकर कई सवालात, लेकिन जवाबात नामुमकिन। Let Ali Show You के एक और एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। Do like, subscribe and share this content. हर कोई बोल बोल रहा है। इनफैक्ट जो Secret Service है अमरीकी, उसकी डायरेक्टर शीतल साहिबा ने एक इंटरव्यू दिया है और उसके अंदर बहुत ही अजीब और गरीब किस्म के इंकशाफात किए हैं। उनमें से एक ये है कि जी अब जो डिटेल्स आ रही हैं इससे ज़्यादा सवाल क्रिएट हो रहे हैं इंस्टेड ऑफ के जवाब दिए जा रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, जिस बिल्डिंग के ऊपर ये जो शूटर था थॉमस क्रुक्स, वो जिसने जाके पोजीशन ली, अपेरेंटली उस बिल्डिंग के अंदर Secret Service के मुताबिक एजेंट्स मौजूद थे, क्योंकि जो रूफ था, यानी जो उसकी छत थी बिल्डिंग की, ये स्ट्रक्चर्स हैं, मेटल के स्ट्रक्चर्स होते हैं अमेरिका के अंदर, छोटे टाउन्स के अंदर पाए जाते हैं, सिंगल स्टोरी बिल्डिंग या डबल स्टोरी बिल्डिंग, और उसके ऊपर एक मेटल रूफ होती है, इंसुलेशन होती है। तो अब ये शीतल साहिबा कह रही हैं कि <laughs> वो वाहिद बिल्डिंग थी जिसके ऊपर sniper या पोजीशंस नहीं ली हुई थी और अंदर उसके सिक्योरिटी ऑफिशियल्स मौजूद थे और वो प्रोसीडिंग्स में निगाह रख रहे थे। अच्छा, सवाल ये बनता है कि अगर उसके अंदर लोग मौजूद थे तो एक बंदा सीढ़ी के साथ, एक लोडेड गन मैगजीन के साथ किस तरीके से उस बिल्डिंग के ऊपर उसने वो लगाई, किस तरह वो ऊपर चढ़ा और जब वो छत के ऊपर चल रहा था या क्रॉल कर रहा था पोजीशन लेने के लिए, तो क्या जो नीचे अंदर लोग थे उनको आवाजें नहीं आ रही थी, वो क्या कर रहे थे? अच्छा, एक और इंकशाफ ये हुआ है कि जी रीजन के उस बिल्डिंग की छत के ऊपर Secret Service एजेंट्स या सिक्योरिटी एहलकार मौजूद नहीं थे, वो इसलिए था क्योंकि वो छत जो थी वो थोड़ी स्लोपिंग पोजीशंस के ऊपर थी, यानी उसके अंदर थोड़ा स्लोप आया हुआ था, इसलिए बंदे नहीं चढ़ाए। अच्छा, उस छत के अंदर स्लोप आया हुआ था, जिस छत के ऊपर sniper ट्रंप साहब के साथ जो छत थी, पिक्चर्स बहुत वाज़ेह आ गई हैं, उस छत के ऊपर भी स्लोप था।
वहां पे तो बंदे चढ़े हुए थे, तो वो स्पेसिफिक स्ट्रक्चर जो था उसको खाली क्यों छोड़ा गया? ये एक बहुत अहम सवाल है जिसका जवाब जो आपकी Secret Service की जो हेड हैं वो नहीं दे सकी। अच्छा, साथ साथ इसके वीडियोस आ रही हैं अब सोशल मीडिया के ऊपर उन लोगों की जो वो मौजूद थे उस एरिया में, उस जगह में जहां पे सब कुछ हो रहा था। वहां पे वीडियोस के अंदर नजर आ रहा है ये बंदा जो है थॉमस क्रूक चलता हुआ जा रहा है, फिर नजर आ रहा है कि वो बंदा ऊपर क्रॉल कर रहा है, फिर नजर आ रहा है कि पुलिस उसे देख रही है कोई चार या पांच मिनट कबल ट्रंप के बोलने से। अच्छा, फिर ट्रंप ने जब बोलना शुरू किया फिर वो सिचुएशन दोबारा वाज़ेह सामने आना शुरू हो गई। um, तो it's a very difficult understanding कि ये जितना एक्सप्लेन करने की कोशिश कर रहे हैं उतना ये खड्डा खोदे जा रहे हैं। एक बहुत बड़ा इंटेलिजेंस फेलियर तो था ही, उसके अंदर कोई डाउट ही नहीं है, लेकिन उसके साथ साथ एक Secret Service, एक ऐसा इदारा जिसका एक मकसद है, वो मकसद है कि सदर जो है या सदर के नॉमिनीज जो हैं या साबिक सदर हैं अमेरिका के, उनकी प्रोटेक्शन करना। और ऐसा सदर जो एक बहुत कंट्रोवर्शियल फिगर है, जिसने बहुत कुछ कहा है, सहा है और अब वो सामना कर रहा है इस सिचुएशन के अंदर, डोनाल्ड ट्रंप की बात कर रहे हैं, उसकी सिक्योरिटी को इस तरीके से हैंडलिंग इसकी करना, I think it's impossible. और ऐसे टाइम के ऊपर यार आपको पता है आपका एक बंदा है, अच्छा उस जो बंदा जो शूटर था उसका सोशल मीडिया एम्प्टी, गायब। um, चार शॉट उस बंदे ने उस छत के ऊपर चढ़ के लिए, जिसके अंदर से एक ट्रंप के कान से गुजरा, एक बंदा मरा जो अपनी फैमिली को बचाने की कोशिश कर रहा था। अच्छा, ये बंदा जो था, ये जो लोकेशन थी ये दरख्त के पीछे थी, तो जो sniper थे, काउंटर sniper, और अब ये भी बात शीटल साहिब ने साहिबा ने की है कि चार sniper टीम्स मौजूद थी वहां पे। क्या मतलब है? एक टीम तो जो ट्रंप साहब के पीछे जो दो sniper खड़े हुए थे साइड पे बिल्डिंग के ऊपर, दो टीम्स थी लोकल, यानी जो लोकल पुलिस फोर्सेस होती हैं, एक तो Secret Service आती है सदर के साथ, पूरी कोऑर्डिनेशन Secret Service कर रही होती है, मगर लोकल टीम्स को इंचार्ज किया जाता है यार आउटर पेरीमीटर यहाँ पे, तो उनकी दो sniper टीम्स थी, इनकी दो sniper टीम्स थी, तो चार sniper टीम्स के बावजूद होने के बावजूद इतना बड़ा सीरियस लैप्स होना, इस बंदे का वहां तक पहुंचना, इस बंदे की कोई और डिटेल्स पीछे नहीं होना, ये बहुत बड़े बड़े सवालात रेज करते हैं। और एक तरफ तो ट्रंप साहब के साथ यह ये वाकया हुआ, उसके दो दिन बाद ये बहुत बड़ी कन्वेंशन हुई, रिपब्लिकन कन्वेंशन अमेरिका के अंदर, और वहां पे ऑफिशियली मुंतखब कर लिया गया डोनाल्ड ट्रंप को उम्मीदवार सदारती इंतखाबात के लिए अमेरिका में नवंबर में। उसके साथ साथ जेडी वांस, एक रिपब्लिकन, इनकी एक इंडियन ओरिजिन खातून से जो पैदा हुई थी अमेरिका में, उनसे शादी हुई हुई है, बहुत पढ़े लिखे हैं ये, इन्होंने इराक की जंग के अंदर भी सर्व किया अमरीकी अफवाज के साथ। अब ये पहले ट्रंप क्रिटिक थे, इन्होंने एक बहुत इंटरेस्टिंग किताब लिखी थी हिल बिली एलिजी के नाम से, कि उसके अंदर इन्होंने अपने जो एक गुर्बत में एक सिंगल माँ को रेज करते हुए पूरी स्टोरी कही। इनकी माँ ड्रग्स के अंदर भी इन्वॉल्व हो गई थी और पिछले दस साल से वो क्लीन थी। तो जब वो एक्सेप्टेंस करने आए, उन्होंने क्या कहा अपनी अम्मी के बारे में जो मौजूद थी उधर, ज़रा सुनिए।
Our movement is about single moms like mine who struggled with money and addiction but never gave up. And I'm proud to say that tonight my mom is here, 10 years clean and sober. I love you, Mom.
जी, तो ये थे जेडी वांस अपनी अपना नॉमिनेशन एक्सेप्ट करते हुए रिपब्लिकन वाइस प्रेसिडेंशियल के कैंडिडेट के लिए। बहुत ही एक मजबूत टीम सामने खड़ी हो रही है डोनाल्ड ट्रंप साहब के हक के अंदर, और लग ये रहा है कि वो एक लैंडस्लाइड से जीतेंगे। एक मेजॉरिटी, सिंपल मेजॉरिटी 300 सीटों की अमेरिका के अंदर, या 300 डेलीगेट्स आप कह लें, प्रेसिडेंशियल सिस्टम है उनका, तो इनका कहा जा रहा है कि इनको 330 डेलीगेट्स एक लैंडस्लाइड से ये जो बाइडन को शिकस्त देने की पोजीशन में है। अभी अभी भी अपना पाँच छः महीने रहते हैं, पाँच महीने रहते हैं तकरीबन इलेक्शंस को अगर आप इस तरह देखें, मगर इनकी पोजीशन मजबूत हो गई है। ये आहिस्ता आहिस्ता लीड अपनी जो है उसको बहुत वाइडन कर रहे हैं बाइडन साहब के खिलाफ। अच्छा, बाइडन साहब का क्या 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 हाल है, क्या ख्याल है? <laughs> उनकी ट्वीट आई बाइडन साहब की पिछले चौबीस घंटे के अंदर, जिसके अंदर सिर्फ लिखा हुआ है I am sick. एक तरफ ट्रंप साहब और उनको कोविड हो गया बेसिकली, वो कैंपेनिंग कर रहे थे ट्रम्प बाइडन साहब, और कैंपेनिंग के दौरान उनको कोविड का हमला हुआ और अब वो कैंपेन ट्रेल से हट गए। तो कंपैरिजन क्या बनाया जा रहा है अमेरिका के अंदर? कंपैरिजन ये बनाया जा रहा है कि एक तरफ है डोनाल्ड ट्रंप, उसके ऊपर गोलियां चलती हैं, पांच गोलियां होती हैं, उसका एक कान भी जाता है, और अगर वो अपना सर नहीं मोड़ता उस वक्त तो सीधा यहां से जो डायरेक्शन था वो यूं जाता है। बेसिकली जो शूटर का था, जो नजर आ रहा है कि यहां से एंटर होती है और फिर यहां से निकलती, लेकिन क्योंकि उन्होंने सर अपना टर्न कर लिया, गोली यहां से चली गई। अब हकीकत क्या है? कंस्पिरेसीज बहुत हैं कि यार ये इनसाइड जॉब थी, ट्रंप ने खुद ही कराया अपनी नॉमिनेशन, अपने इलेक्शन को जीतने के लिए। दूसरी तरफ से लोग कह रहे हैं कि नहीं यार ये इनसाइड जॉब थी Secret Service को और डीप स्टेट को मारने के लिए, मारने के लिए वो करा रहे थे। आप क्या समझते हैं, क्या हकीकत थी? क्या ये इनसाइड जॉब थी, आउटसाइड जॉब थी? आ, क्या इसके अंदर फैक्ट्स हैं, क्या नहीं है? हमें बताएं कमेंट सेक्शन के अंदर। एक बहुत बड़ी खबर है और इसके इसका इम्पैक्ट अभी तक आ रहा है। इसका इम्पैक्ट इनफैक्ट पाकिस्तान में मेरे ख्याल से आना शुरू हो गया है, क्योंकि जो biden administration है वो बहुत ही जल्दी लिपट रही है और जितनी जल्दी biden administration लिपटेगी उतना ही प्रेशर पाकिस्तान की आर्मी, उनके चीफ के ऊपर आएगा, क्योंकि उनको जो सपोर्ट मिली हुई थी, साइलेंट सपोर्ट कह लें या एक नॉन इंटरेस्टेड सपोर्ट कह लें, अब उसकी गुंजाइश नहीं रही। ये मेरा तज्जिया है, आपका ख्याल है? Please let me know and do like, subscribe and share this content. अपना ख्याल रखिएगा, अगली बार तक अल्लाह हाफिज़।